हेलो दोस्तो स्वागत एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल त्यागी किलम में दोस्तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं गंगा एक्सप्रसवे के उपर एक लेटेस्ट न्यूज आ रही है गंगा एक्सप्रसवे का सिल्यान्यास कब होगा जो गंगा एक्सप्रसवे का सिल्यान्यास है वो कब होगा और कम कब सुरू होगा इसके बारे में बताने वाले हैं तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक् इसके लिए सासन पिर सासन के इस तरशे तेजी से कारवाई चल रही है संभावना जटाई जा रही है कि दिसम्बर में सिलन्यास हो गया तो 14 जनवरी मकर संकरांती से गंगा एक्सप्रसवे काम सुरू हो जायगा तो ये देखिए इसमें बताया है कि संभावना जिताई जा रही है अभी कोई एकदम परफेक्ट नियूज नहीं दिये नोंने संभावना जिताई जा रही है कि दिसंबर में सिलन्यास हो गया तो 14 जनवरी मकर संकरांती से गंगा एक्सप्रसवे का काम सुरू हो जायागा पिछले वर्स कुम बेले के दोरान प्रियागराज में मुख्यमंत्री योगी अधितिनाथ ने मेरट पिडियागराज गंगा एक्सप्रसवे की गोशना की थी तब से लगतार यूपिडा की ओर से कारवाई चल रही है यूपिडा की कंसल्टेंट एजनसे की ओर से गंगा एक्सप्रसवे का डी पियर फाइनल कर दिया गया है अब केवल कैबिनेट से सुईकृती के बाद सिलन्यास का कारेकरम होना है अधिकारियों के अनुसार संभावना है कि दिसंबर में गंगा एक्सप्रसवे का सिलन्यास हो जाएगा उसके बाद जनवरी में 14 जनवरी के बाद काम सुरू हो जाएगा इसके बाद दोस्तों देखिए गंगा एक्सप्रसवे को भी स्रण सुरिकरत गंगा एक्सप्रसवे का प्रोजक्ट लगभग करीब 40,000 करोड का है इस रासी के लिए सरकार ने हुडको और चार सरकारी बैंकों से स्रण की सुरिकरती प्राप्त कर ली है जो करीब 18,250 करोड है अब प्रोजक्ट के लिए अन्य निजी बैंकों से स्रण लेने का फैंसला यूपिड़ा की निदेशक मंडल ने लिया है तो दोस्तों इसमें इंपोटेंट बात यह है कि जो सिलन नयास है वो दिसंबर में अगर हो जाता है तो 14 जनवरी मकर संक्रांती से गंगा एक्सपेस्वे का काम सुरू हो जाएगा इसमें यह है बता है निजी में तो दोस्तों वीडियो पसंद रहे तो लाइक करें शेयर करें आज की वीडियो और सिर्फ इतना ही धन्यवाद